हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो टेंबोस कीचेन, आजे मों तमारी साथे लादी पाउनी रेसिपी लईना आवी छू, आ लादी पाउ घरे बनाव बोच एजी छे, और बैकरी करता पण एकदम चोखा, और एकदम परफेक्ट बने छे, और बैकरी करता पण सारा बने छे, तो आ आ लादी पाउ बनाव माटे अपड़े एकदम परफेक्ट रीते लोट कई रीते बांधो, ए बद्धी टीप्स और ट्रिक्स में बतावी ली छे, तो वीडिया ने तमें अंत सुधी जोजो, और आ रेसिपी ने ज़रुथी ट्राई कर जो, तो चालो जोई लेए के वी री परफेक्ट बेकरी स्टाइल लादी पाउ, तो लोट बांधों माटे अपड़े सवुथी पेला एस्ट ने एक्टिव करवानी छे, तो मैं याँ एक टीस्पून ड्राई एक्टिव एस्ट ली दी छे, एस्ट तमें कई ब्राणनी लो छो, औने कई प्रकार नी लो छो, ए बहुत जरूरी छे, जो बहुत जुनी इस्ट असे, औने एक्सपाईरी डेट वाड़ी इस्ट तमें यूज करसो, तो लोट बिल्कूल पन सारो नहीं बने, अपणा पाउपन बराबर नहीं थाई, तो इस्ट तमारे एकदम सरसत लेवानी छे, अने सारा ब्राणनी यूज करवानी छे, हवे आपणे एमा 2 टेबल स्पून खानडू मेरी सु, औने अड़्धो कप आपणे हुफाडू पाणी आमा उमेरवानू छे, पाणी बहु घरम के ठंडू नथी लेवानू, थोड़ू हुफाडू ओई एउज लेवानू छे, अवे या बद्दू बराबर म जेटलों में या मेंदो लीधो छे, हवे आपणे आमा 2 टीस्पून मिठू उमेरवानू छे, औने 2 टेबल स्पून जेटलों आपणे तेल उमेरवानू छे, तो तमे जोई सको छे, आपणे इस्ट एकदम सरसरीते एक्टिव थाई गई छे, जो तमारी इस्ट सारी नहीं ह जेटलों हुँफाणू बीजू पाणी लीधू छे, औने पाणी उमेरता जैसू, औने लोट बांधी लेवानू छे, लोट ने आपणे एकदम सरस्वूफ्ट बांधवानू छे, तमे लोट बांधवानू छे, तमने बांधी वखाते थोड़ों चिकणों लाग से, पने ए रितनोच लोट बांधवानू छे, बहुँ हाड एटले के कठन लोट नथी करवानू, तो आपणे आ रिते थोड़ों थोड़ों पाणी उमेरता जैसू, औने लोट बांधी लेवानू छे, लोट बांधवा माटे आपणे थोड़ों हूफाणू होई एवु पाणी नो उप्योग करवानू, जेती आपणे लोट एकदम सरस बंधा शे, तो आपने आ रिते लोट ने मसल ताजवानू चे, अने लोट बांधी लेवानू छे, तो मैं लोट ने जेतलो मसल सो, आपणे पाव deepest मसल जाड़ी दार, अने शौफ्ट बन शे, तो लोट ने मसल बहुद जरूरी छे तम्हें जेटलोस आरीटी ते लोटने मसड़ सो एटलोस लोट आपके एकदम सरस थसे और पाउपन एकदम जाड़ीदार और अने सौफ्ट बनसे तो लोट बांधमा माटे मायरे अत्यारे टोटल एक कप प्लस थ्रीफोर्थ कप जेटलू पाणी यूस थयू छे तो आपणे लोट पंदर थी 20 मिलिट माटे लोटने आरीट एकदम सरस रीते मसड़ी लेवानो छे तो तम्हें जोई सको छो आपणे लोट एकदम सरस सोफ्ट बन्धायो छे औने यूस जरूरी छे तो अवे लोटने आपणे फर्मेंटेशन माटे मुकी देवानो छे तो आपणे आरी ते लोटने एकदम सरस रीते गोड वाडी लेवानो छे औने पाचानी बाजू थी आपणे लोटने आरीते बंद करी लेवानो छे inspired Tagen अमारे लोट ने ज़े बावल मा राखवानों छे ये बावल ने आपणे आरी तेल थी ग्रीस करी लाई सु जह थी ये बावल मा चौंटे नहीं हवे आपणे लोट हेमा मूखी दई düşend魔bn 2-4 तीजपून जिटलू तेल उम्हेरी सु अने 1-4 तीजपून जिटलू पाणी उम फर्मेंट थाही जसे ॉझे झो ठंडी असे ॐ ठंडी यूटी नया वाता ओर ह gustaríaंच माँ लोटे थोडी वधारेवार लगते फर्मेंट था फुली गयो छे एटले के फर्मेंट थाई गयो छे हवे आपणे उपर थी थोड़ मैंदो स्प्रिंकल करी सू और बदी हवा आरी ते पंच करी ने काडी लई सू और लोटने थोड़ मसडी लेवानो छे तो तम्हें जोई सको छो आपणे लोट एकदम परफेक्ट रिते फर् अमारी पासे आरी तनू केक्टीन होई ए यूज करवानू एमा लादी पाओ एकदम सरस्रीते बेग थसे तो मैं अत्यार आवी रिते बे केक्टीन लीधा छे ए बन्ने केक्टीन ने आपणे तेल्थी ग्रीस करी लेवानू छे औने मेंदो छाटी ने बराबर स्प्रेड कर लेवानू छे जो तमारे आ रिते नह करू होए तो तमे बटर पेपर नो पन उप्योग करी सको छो तो आपड़े आ रिते जेपन टीन यूज करवाना होए ए सउथी पैल आपड़े तैयार करी लेशू औने पछी लादी पाओ बनाओ माटे आपड़े ना बॉल्स तैयार क लेवाना छे तो मैं यह लोट थोड़ाई लिदो चे अन्य लोट ने आ रिते हाथे थी थोड़ ऍप्रेड करी लएशू औने लोट मा थी आपड़े एकदम सर्खी रिते लुआ करवाना छे तो तमारे कई साइज ना लादी पाओ बनावाना छे ए रिते तमारे एनी હરવाનी છે તો હતેર્ં નાણી સાઈજ ના લાદી પાઓ બનાવાની છો તો એ રીતે આપણે આરીતે એના કટ કરી લઈશું અને હું તમને બતાઓ એ રીતે આપણે બંસ બનાવાના છે આરીતે ગોળ કરીને પાચળના ભાગેથી બરાબર બંદ કરી લેવાનું છે અને એકદં રાઉંડ આપણે લુઓ બનાવાનું છે તમે જોઈ સકો છો આ રીત્નું આપણે લુઓ બનાવી ને તયાર કરી લેવાનું છે તોં આ રીતે બધધા જ લુઓા બનાવી ને તયાર કરી લેસ તમે યા લાધી ખોછે અને અને એકદમ સરસ ફરમેટ થઈ ગાયા છે ને ડેબલ સાઇજ માં થઈ ગાયા છે હવે લાધી પાવને આપણે ઉપર થી આવી રિતે એકદમ હળવા હાથે થોળુ દૂત સ્પરેડ કરીસુ જેથી લાધી પાવનો કલર એકદમ કરવાના છે તો બેકિંગ મોડ ઉપર 180 ડિગ્રી ઉપર આપણે 20 મિરીટ માટે આ પાવને બેક કરવાના છે ઓવણબા તો આપણે આપણે ને બહાર કાડી લઈસું ઔપાવં ગરમ હોએ ત્યારેજ આપણે તેલ કાતો બટર થી ઉપર ગ્રીસ કરી જેથી એકદમ સરોસ થંડા થઈ જઈ અને નીચે થી પણ એકદમ સરોસ થંડા થઈ જઈ તો આપણે આરીતે વાયર રેક કાતો પછી કાણા વાડી કોઈ પલેટ ઓએ એના ઉપર તમારે આ પાઓને કાડી લેવાના છે અને ગરમ ગરમ પાઓને તમ અને એકદમ સોફ્ટ એકદમ રૂજ એવા અને પોચા આ લાદી પાઓ ઘરે તમે જરૂરુતી ટ્રાઈ કરજો આ રેસીપી એકદમ ઈજી છે આ તમે ટીપ્સ અને ટ્રીક્સ થી લોટ બાન્સો તો તમારા લાદી પાઓ પણ એકદમ પર્ફેક બન્સે તો આ લાદી પાઓની રેસીપી તમે ઘરે જરૂરુતી ટ્રાઈ કરજો અને રેસીપ કવી લાગી એ કમેન્ડ તેયાં સૂધીયા હૂજો થેંકી ફાવચીંગ મે વીડ્યા કાં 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 કྣફતા કાં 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 ંામશેં હાંજ શાં ક྾ં કાં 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 કાたિં શમ ઈાંાં કનો કાંંદં झाल झाल